Hello and welcome back to the YouTube channel Combine Education. मेरा नाम है गर्व महाजन और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जेके बोर्ड में जो आज क्लास 8th का इंग्लिश का पेपर हुआ उसके बारे में, उसकी डिफ़िकल्टी के बारे में और उसके सारे आंसर की के बारे में। और ये बात समझने की कोशिश करेंगे कि क्या अगर किसी ने क्वेश्चन कोई अटेम्प्ट किया है, मतलब उस क्वेश्चन को स्टार्ट कर दिया उस स्टूडेंट ने, लेकिन बाद में उसको ये रियलाइज हुआ कि मैंने क्वेश्चन गलत कर दिया, तो क्या उसको उसके मार्क्स मिलेंगे? क्या किसी ने लेटर में मिस्टेक्स बहुत ज़्यादा कर दी है, क्या उसको उसके मार्क्स मिलेंगे? ये सारे डाउट आपके क्लियर होंगे आज की इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं हम अब सेक्शन ए से, जो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, जो आई थी आपको 15 मार्क्स की। तो यहाँ पे सेट का कोई सिस्टम होता नहीं है। टोटल नंबर ऑफ पेजेस थे आपके 4, मैक्सिमम मार्क्स थे आपके 50। पेपर उसी तरीके से आया है जिस तरह से आपको पेपर पैटर्न बताया गया था। जैसा जेके बोर्ड ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे पेपर पैटर्न रिलीज किया था, उसी तरीके से आपका जो है वो पेपर आया है। तो यहाँ पे कोई भी गलती नहीं है जेके बोर्ड की। उसके बाद अगर हम क्वेश्चन नंबर 1 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 1 एक स्टेंजा दिया गया है आपको और आपको 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं। सॉरी, हाँ, 5 क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं, इसके आपको जो है वो आंसर देने हैं। तो पहला, विंटर इज डिस्क्राइब्ड एज, तो इसका ऑप्शन था लाइफलेस। अब लाइफलेस क्यों? क्योंकि देखो विंटर में क्या होता है, बर्ड्स जो है ना, बर्ड्स पक्षी, वो उनकी डेथ हो जाती है। ये देखो, it was a winter such as when birds die, what happens in the birds to the birds in winter. तो इसका राइट ऑप्शन था दे डाई, सेकंड वाला। स्टिफंड मीन्स, इसका स्टिफंड का मीन क्या होता है, स्ट्रेंथ करना, किसी को, किसी को ज्यादा जोर लगाना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा फोर्थ पार्ट, स्ट्रेंथन। उसके बाद हर्ड का ऑपोजिट क्या होता है, आपको दो ऑप्शन जो है वो लिखे गए हैं, मतलब सॉफ्ट और टाइट। तो इसका राइट ऑप्शन जो था वो था सॉफ्ट। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 5 है, ये है आपको एक आंसर लिखना पड़-, पढ़ना था। What do comfortable man do during winter, जो कंफर्टेबल लोग होते हैं वो विंटर के समय में क्या लिख करते हैं। तो ये देखो आपके जो पैसेज की लाइन है थर्ड लास्ट, उसी में ला-, जो है इसका आंसर शिप है। Comfortable man gathered around the great fires and yet feel cold. तो इसका ये ऑप्शन जो है वो अगर आपने लिखा है तो आपके मार्क्स मिल जाएंगे। अगर आपने कुछ और भी लिखा है ना इस आंसर की जगह, जो मल्टीपल टाइप में आए हैं उसमें नहीं, ये जो फिफ्थ वाला है इसमें अगर आपने कुछ और भी लिखा है अपनी लैंग्वेज में लिखा है तब भी आपको पूरा एक मार्क्स मिलेगा। और अगर आपने जो मल्टीपल चॉइस है वो करेक्ट कर दी है तो इस क्वेश्चन में आपको 5 मार्क्स मिल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 आया है, एक पैसेज और उसके आगे पूछे गए हैं पांच क्वेश्चन। चलिए देखते हैं क्या इसके राइट ऑप्शन थे और आपने किस तरह से किए हैं। What is Milkha Singh known as? तो इसका ऑप्शन था Milkha Singh is known as the flying Sikh. इतना सा आपको आंसर लिखना था क्योंकि एक मार्क्स का जो है वो आंसर है। When he was on the track during the Melbourne Olympics, Milkha Singh realized that. जब मिल्खा सिंह जी मेलबर्न ओलंपिक्स में भाग रहे थे ना, उनको ये रियलाइज हो गया। क्या रियलाइज हुआ था? He was the best, nobody can defeat him, he was better than international athletics. तो इन तीनों में से तो कुछ नहीं रियलाइज हुआ था, बल्कि उन्हें ये पता लगा था his talents were inconsequential as compare to the international athletics. मतलब उन्हें ये रियलाइज हो गया था कि मेरा जो टैलेंट है ना as compare to international athletics, उनके मुताबिक थोड़ा सा कम है, मुझे और हार्डवर्क और पेशेंस की जरूरत है। उसके बाद list any two of Milkha Singh achievement. तो यहाँ पे देखो लिखा गया है कि he is the only athlete to win gold in 400 metres in the Asian Games as well as the Commonwealth Games. ये उनकी दो अचीवमेंट हो गई। तो he also won gold medal in 1958 and 1962 Asian Games, ये भी उनकी जो है वो अचीवमेंट है। He represented India in 1956 Summer Olympics in Melbourne, ये भी उनकी ओलंपिक, अ, जो है वो अचीवमेंट है। He was awarded the Padma Shri, India's fourth highest civilian honour in recognition of his sporting achievement. तो यहाँ पे काफी सारी जो है वो अचीवमेंट लिखी थी, इनमें से कोई दो आपको लिखनी थी। उसके बाद जो आता है sprinter means an athlete who races over short distance, या ऐसा ट्रू और फॉल्स। तो इसका ऑप्शन था ट्रू, क्योंकि स्प्रिंटर तो वही लोग होते हैं ना जो थोड़ा डिस्टेंस कवर करते हैं लेकिन भाग के करते हैं। उसके बाद I must be prepared to test my mettle against the best athletes in the world, mettle in this sentence is used as. तो किसके ये क्या आ गया notification, clean up your device. यार एक तो यार मेरे मोबाइल की ना स्टोरेज बड़ी फुल हो गई है, मैं काफ़ी सारी चीज़ें डिलीट भी कर देता हूँ वीडियोस बना बना के, लेकिन इसका कोई जवाब नहीं मिल रहा। अगर आपके पास कोई जवाब है ना तो मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना यार, ताकि मेरी भी थोड़ी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सके। बहरहाल इसका जो राइट ऑप्शन था वो था नाउन, क्योंकि मेटल का मीन होता है अपनी स्ट्रेंथ, तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है नाउन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री आ गया। आपको बोला कि ये जो ऊपर मतलब एक ड्राइंग सी दी है, डायग्राम सी दी है, इसको देखो, नीचे क्वेश्चन दो। बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये। How many home runs did Sara have in total, तो इसका राइट ऑप्शन था सेवन। उसके बाद what was the total number of home run scored by the player with the most home runs, सबसे ज्यादा होम रन किसने मारे, तो यहाँ पे आया है ट्रेसी ने। अब ट्रेसी ने कितने मारे, तो भाई उसने होम रन मारे बारह। कोई अच्छा प्लेयर लग रहा है मुझे ये बेसबॉल का। How many home run did Dog score, Dog ने कितने मारे भाई, डॉग ने मारे भाई आपके इलेवन, ये भी अच्छे हैं।
उसके बाद मार्क ने कितना मारा, मार्क का स्कोर हुआ भाई 8। और ये जो लास्ट क्वेश्चन है ना, from the player with the fewest home runs to the player with the most home runs, इनको असेंडिंग ऑर्डर में फिफ्थ करना था। जैसे सबसे पहले नाम लिखना था पैटी का, फिर साराह का, फिर मार्क का, फिर डॉग का और एंड में ट्रेसी का, क्योंकि ट्रेसी ने सबसे ज्यादा जो है वो होम रन मारे हैं। उसके बाद आ गई आपकी सेक्शन बी ग्रामर, जी आई है आपको 8 मार्क्स की। तो यहाँ पे इन्होंने जो क्वेश्चन नंबर 4 है ना, यहाँ पे इन्होंने बोला कि ये जो ब्लैंक्स हैं इनको फिल कर दो यार। ऑप्शन भी दिए हैं आपको, हर एक ब्लैंक में ना एक एक ऑप्शन जो है वो यूज होना था। तो इसका ऑप्शन जो है फर्स्ट ब्लैंक में आना था द, दूसरी में हर, तीसरी में इंजॉयड, चौथी में थिक और पांचवें में शुड। यानी Anu went to the park with her mother and father, she ran on the grass while her mother enjoyed watching her, she spread out a thick blanket on the lawn and gave chocolates to Amu. Manu, uh, mother advised her that she should throw the wrappers of chocolate in the dustbin. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 है, ये आपको डायरेक्ट स्पीच आई थी, इसको इनडायरेक्ट में जो है वो चेंज करना था। 2.5 मार्क्स का आपको ये जो है वो ये क्वेश्चन था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 आया एडिटिंग टास्क। तो इसमें 3 आपको मिस्टेक्स जो है वो निकालनी थी। तो मिस्टेक्स क्या थी, in my last summer vacation, comma दिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। I went to a historical place, अब हिस्टोरिकल प्लेस के आगे मो-, अ, आर्टिकल जो है ना वो अ नहीं लग सकता, इसका जो एक ही जगह लगना था द, तो पहली मिस्टेक ये आ गई। All the members of my family go, अब गो जो है वो प्रेजेंट फॉर्म चल रही है, इसका ऑप्शन आना था जो राइट है आना था वेंट, दूसरी मिस्टेक ये होगी। उसके बाद we did not feel any difficulty there, अब देयर जो है वो दूसरा आना था T H E R E वाला। तो ये क्वेश्चन 3 मार्क्स इसके भी इजी हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 जो है वो आया से-, अ, राइटिंग स्किल से। यहाँ पे आपको डायलॉग बनाने थे जहाँ अपने माइंड को यूज करके आपको एक शॉर्ट स्टोरी बनानी थी। तो अब देखो ये डायलॉग जो है वो आपने अपने से बनाए होंगी, स्टोरी जो है अपने से बनाई होगी। अब एक मेजर क्वेश्चन आता है कि हमने सिर्फ आंसर लिख लिया, आंसर नंबर 7, और उसको अपनी टूटी फूटी लैंग्वेज में बना दिया, 80-90% हमारी मिस्टेक्स है। तो भाई अगर 80-90% आपकी मिस्टेक्स भी है ना, आपको 1.5 मार्क्स मिलेगा, क्योंकि अगर आपने अटेम्प्ट किया है ना, आधा मार्क्स आपको अटेम्प्ट करने का ही मिलेगा। और अगर आपने लिखा भी है और उसमें मिस्टेक है, 1 मार्क्स आपको मिलेगा, क्योंकि जेके बोर्ड में स्ट्रिक्ट मार्किंग नहीं की जाती।
उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो आया मैसेज, और मैसेज के और में आया ईमेल। तो ये सारा आपको दो दो मार्क्स में था और 50 वर्ड्स में आपको करना था। तो अगर आपने इसका फॉर्मेट अच्छे से बनाया होगा तो 1 मार्क्स आपको सिर्फ फॉर्मेट से मिलेगा, और जो आपने बीच में लिखा होगा ना उसकी मेन थीम, 1 मार्क्स आपको उसमें से मिलेगा। तो ये क्वेश्चन जो है वो भी इजी था, क्योंकि अटेम्प्ट अगर आपने किया होगा तब भी आपको मार्क्स मिलने, मिल जाएंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 आपको आई लेटर, 2 लेटर आई थी, एक करनी थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 जो है वो आई रिपोर्ट, वो क्या आ गई रिपोर्ट। अब पहले से मैं पेपर पैटर्न में यही था कि ऐसे नहीं आएगा बल्कि रिपोर्ट आएगी। तो ये रिपोर्ट बनाने का फॉर्मेट भी हमने डिस्कस किया था। अगर आपने मतलब effect of pollution on quality of life, तो वही है कि इन्वायरमेंट पोल्यूशन का एक माइनस सा ये टॉपिक है कि पोल्यूशन का इफेक्ट क्या है हमारे लाइफ के ऊपर, और बस इसका फॉर्मेट जो है वो ध्यान से, ध्यान रखना था। अगर आपने फॉर्मेट अच्छा लिखा है और ग्रामेटिकली मिस्टेक नहीं की है तो आपको फुल मार्क्स मिलने की पॉसिबिलिटी है। उसके बाद अगर हम बात करें सेक्शन डी लिटरेचर में, तो क्वेश्चन नंबर 11 में 5 क्वेश्चन आए थे, कोई 3 आपको करने थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 में आपको 4 क्वेश्चन आए थे और 2 आपको करने थे। और क्वेश्चन नंबर 13 में आपको 3 क्वेश्चन आए हैं और एक आपको करना है। अब मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि मार्किंग किस तरह से होगी। तो 8th क्लास में मार्किंग जो है वो इजी होती है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अगर आपने अटेम्प्ट किया है और हल्का सा भी लिखा है और जहाँ बहुत लिखा है और मिस्टेक्स हुई है तब भी आपको मार्क्स मिल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और पेपर का जो डिफ़िकल्टी लेवल था वो क्लास 8th के हिसाब से मॉडरेट कह सकते हैं, क्योंकि इजी भी नहीं था और मॉडरेट, अ, हार्ड भी नहीं था। हार्ड तो बिल्कुल नहीं था यार, ऐसा कह सकते हैं हम। और इजी इसलिए नहीं था क्योंकि पेपर जो है वो लेंथी था, क्योंकि आपको ईमेल बनाना पड़ता, लेटर थी, रिपोर्ट था, क्वेश्चन आंसर थे, फिर पैसेज से आपको जो है आंसर ढूंढने में टाइम लगेगा। तो पेपर लेंथी था लेकिन हार्ड नहीं था। बहरहाल आपके क्या व्यूज़ हैं इस पेपर पे मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। जेके बोर्ड के साथ जुड़े रहिए और जेके बोर्ड के साथ जुड़ने के लिए Combine Education के साथ जुड़े रहना, क्योंकि इस चैनल पे आपको जेके बोर्ड के एग्जाम प्रिपरेशन टिप्स, एग्जाम की स्टडी और एग्जाम का एनालिसिस मिलता है। बहुत ही नॉलेजेबल ये चैनल है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you very much.